आज बनाएंगे बिल्कुल आसान और बहुत ही टेस्टी baingan ka bharta. इसे आप ट्राई करके ज़रूर देखें। तो ये मैंने दो भरते वाले बैंगन लिए हैं। तो सबसे पहले बैंगन के चारों तरफ थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और फ्लेम के ऊपर रखकर इसे चारों तरफ से अच्छी तरह से भून लेंगे। इसे भूनने में कम से कम 10 मिनट लगेगा। तो ये देखिए बैंगन चारों तरफ से अच्छी तरह से भून गए हैं और छिलका भी अलग हो रहा है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब चाकू की हेल्प से बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से बैंगन के छिलके को निकाल लेंगे। छिलका निकालते वक्त हल्के फुल्के छिलके अगर बैंगन के ऊपर रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी डंडी को कट करके अलग कर देंगे और इसी तरह से दूसरे बैंगन का भी छिलका निकाल लेंगे। अब चाकू से इसे बिल्कुल बारीक बारीक कट करके मैश कर लेंगे और इसे गर्मा गर्म ही कट करें, इससे बैंगन आसानी से मैश हो जाएगा। अब कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम करेंगे और जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तो इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच राई और क्वार्टर टीस्पून हींग डालेंगे। हींग जीरा जब अच्छे से चटक जाए तो इसमें एक मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे और गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो प्याज का रंग अच्छा गोल्डन हो गया है। अब इसमें दो छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे और एक इंच टुकड़ा अदरक को ग्रेट करके डालेंगे। अदरक को आप चाहे तो बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें एक हरी मिर्च कट करके डालेंगे। इसमें मैं लाल मिर्च भी डालने वाली हूँ, इसलिए मैंने हरी मिर्ची कम डाली है। आप कितना तेज़ खाते हैं उस हिसाब से मिर्च ऐड करें। एक मिनट अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को फ्राई करने के बाद इसमें क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर, क्वार्टर टीस्पून तीखी लाल मिर्च का पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। अब सारे मसालों को प्याज के साथ अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें आधा कप हरी मटर डालेंगे। अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा दो छोटा चम्मच जितना पानी डालेंगे ताकि मसाले जले नहीं। हल्का सा मटर को फ्राई करने के बाद इसे ढककर धीमी आंच पर तीन मिनट पकाएंगे। तो मटर को पकते हुए तीन मिनट हो गया है। अब इसमें मैश किया हुआ बैंगन डाल देंगे। बैंगन के साथ ही मैं खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे। अब सबको अच्छी तरह से मिला देंगे और धीमी आंच पर एक से दो मिनट भूनेंगे। ये baingan ka bharta गर्मा गर्म पराठे के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप दाल चावल या खिचड़ी के साथ भी साइड में खा सकते हैं। अब इसमें आधा नींबू का रस डाल देंगे। नींबू के रस की जगह आप अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नींबू के रस से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब नींबू के रस को भरते में अच्छी तरह से मिला देंगे और ढककर धीमी आंच पर दो से तीन मिनट और पकाएंगे। तो भरते को पकते हुए दो तीन मिनट और हो गए हैं और तेल भी ऊपर आ गया है। तो ये गर्मा गर्म मज़ेदार baingan ka bharta बनकर तैयार है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और ऊपर से हरा धनिया मिलाएंगे। तो इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठे, दाल चावल या खिचड़ी के साथ खाएं और एक बार इस तरह से baingan ka bharta बनाकर ज़रूर देखें। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।